नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
उत्तराखंड में ग्लेशियर टूटने से आठ की मौत, 170 लापता। उत्तराखंड के चमोली जिले में एक ग्लेशियर टूटने से भयंकर तबाही हुई है। बता दें, ग्लेशियर टूटने से कई घर बह गए और कई पावर प्रोजेक्ट को इससे नुकसान होने की आशंका है। बता दें, उत्तराखंड हादसे में अब तक आठ लोगों की मौत हो चुकी है और छः घायल है, जबकि बाढ़ की वजह से अब तक 170 लोग लापता बताए जा रहे हैं। उधर उत्तराखंड की त्रिवेंद्र रावत सरकार के बाद मोदी सरकार ने भी मुआवजा की घोषणा कर दी है। केंद्र सरकार ने मृतकों के परिजनों को प्रधानमंत्री राहत कोष ने दो दो लाख रुपए और घायलों को पचास पचास हजार रुपये देने की घोषणा की है। मौसम विभाग ने पिछले 24 घंटों में झारखंड के कई जिलों में बारिश, वज्रपात और कुछ जगह ओलावृष्टि के बाद अब शीतलहर का अलर्ट जारी किया है। मौसम केंद्र रांची ने अगले पाँच दिनों का मौसम पूर्वानुमान जारी किया। उसमें 8 फरवरी को राज्य के उत्तरी और मध्य भाग में शीतलहर चलने की संभावना है। वहीं 9 फरवरी को दक्षिणी झारखंड के कई जिलों में शीतलहर चलने की संभावना बताई है। शीतलहर के चलते राज्य में न्यूनतम तापमान औसत से कम रहेगा, जो लोगों को ठंड का एहसास कराएगा। वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार 10 फरवरी के बाद तापमान बढ़ने के साथ मौसम सामान्य होने के संकेत हैं। आंदोलन वापस ले पारा शिक्षक, शिक्षा मंत्री। चेन्नई के एमजीएम अस्पताल में इलाज करा रहे मंत्री जगरनाथ महतो ने रविवार को एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा के नेताओं से फोन पर बात की। इस दौरान उन्होंने पारा शिक्षकों से आंदोलन वापस लेने की अपील की। उन्होंने शिक्षकों को आश्वस्त किया कि झारखंड लौटने और पदभार ग्रहण के बाद वे सबसे पहले उनकी मांगों पर कार्रवाई करेंगे। कहा कि पारा शिक्षकों के स्थायीकरण तथा वेतनमान पर वे शुरू से ही गंभीर रहे हैं। इस बीच कोरोना संक्रमित हो जाने तथा गंभीर रूप से बीमार पड़ जाने के कारण ही इस मामले में निर्णय लेने में विलंब हुआ। डिलीवरी को लेकर झारखंड के पूर्व मुख्य सचिव और डिलीवरी बॉय के बीच मारपीट का आरोप। फ्रूट बास्केट की डिलीवरी को लेकर झारखंड के पूर्व मुख्य सचिव सुधीर प्रसाद और एक डिलीवरी बॉय के बीच विवाद हो गया। बता दें, विवाद इतना बढ़ा कि दोनों ने अरगोड़ा थाना में एक दूसरे के खिलाफ मारपीट सहित अन्य आरोप लगाते हुए शिकायत दर्ज कराई। बता दें, अरगोड़ा थाना में लिखित शिकायत में डिलीवरी बॉय मोहम्मद फुरकान ने बताया कि शनिवार की रात ग्यारह बजे सुधीर प्रसाद के घर डिलीवरी देने गया था। देर रात होने के कारण उसे दूसरे दिन रविवार को आने को कहा गया। नेवी ऑफिसर सूरज मामले में सीबीआई जांच की मांग। झारखंड के पलामू स्थित पूर्वडीहा निवासी सूरज दुबे की अपहरण कर महाराष्ट्र में जिंदा जलाने के मामले में पलामू सांसद विष्णु दयाल राम ने गंभीरता से लिया है। उन्होंने मृतक सूरज के परिजनों के प्रति संवेदना प्रकट की है। वहीं इस मामले की जांच सीबीआई और सेना के अधिकारियों से कराने की अपील भी की है। बता दें, सांसद सत्र के कारण पलामू सांसद इन दिनों दिल्ली में हैं।
झारखंड में 14 लाख को मिलेगा प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का लाभ। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत देश के एक करोड़ नए परिवार को कनेक्शन देने का ऐलान किया गया है। इसमें से लगभग 14 लाख कनेक्शन झारखंड के परिवारों को मिलेगा। बता दें, यह कनेक्शन 2021-22 में लाभुकों को दिए जाएंगे। योजना के तहत झारखंड में कुल बत्तीस लाख उनचास हजार लाभुकों के पास कनेक्शन है। यह आंकड़ा तीनों गैस कंपनियां इंडेन, भारत गैस और एचपी गैस का है। भाभी सीता सोरेन ने दी हेमंत को बधाई। वैलेंटाइन वीक की शुरुआत के साथ ही झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren और उनकी पत्नी कल्पना सोरेन ने रविवार 7 फरवरी को अपनी शादी की 15वीं सालगिरह मनाई। बता दें, इस दौरान बधाइयों का दौर देर तक चलता रहा। सगे संबंधियों से लेकर नेता कार्यकर्ता तक ने खुलकर शुभकामनाएं दी। चमोली तबाही से मुख्यमंत्री hemant Soren पीड़ा में, आपदा पर जताया दुख। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren ने उत्तराखंड के चमोली में ग्लेशियर फटने से हुए भीषण हादसे पर अपनी पीड़ा जाहिर की है। बता दें, सीएम ने रविवार के ट्विटर पर अपने संदेश में आपदा पर गहरा दुख जताया है। सीएम ने लिखा, उत्तराखंड के चमोली जिले में ग्लेशियर फटने से आई आपदा का दुखद समाचार मिला। परमात्मा सभी को सुरक्षित रखे, यही कामना करता हूँ। राज्यपाल से मिले केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने रविवार को झारखंड की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू से रांची स्थित राजभवन में मुलाकात की। इस क्रम में उन्होंने खूंटी के बिरसा कॉलेज के अंतर्गत संचालित महिला कॉलेज में कार्यरत शिक्षकों, शिक्षकेतर कर्मियों को विगत 30 माह से वेतन नहीं मिलने की जानकारी देते हुए उन्हें शीघ्र वेतन दिलाने की दिशा में कार्रवाई करने का आग्रह किया। उन्होंने इस अवसर पर राज्य में निर्माणाधीन एकलव्य विद्यालयों की भी जानकारी राज्यपाल को दी। झारखंड में 38 नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो रांची से 22, पूर्वी सिंहभूम से 10, बोकारो से 2, जामताड़ा 1, दुमका 1, कोडरमा 1, देवघर से 1 मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या 1078 है, वहीं एक्टिव केस की संख्या 431 है। भारत में 11,528 नए संक्रमित की पुष्टि हुई है। भारत में कुल मौत की संख्या 1,55,114 है, वहीं एक्टिव केस की संख्या 1,46,108 है। कृषि कानूनों के विरोध में रांची में जन आक्रोश रैली। केंद्रीय कृषि कानूनों व मुख्यमंत्री hemant Soren के काफिले पर हमले के विरोध में रांची में जन आक्रोश रैली का आयोजन किया गया। बता दें, इस महारैली में हजारों की संख्या में लोगों की भीड़ जुटी। वहीं झारखंड के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव, कृषि मंत्री बादल पत्रलेख सहित जेएमएम सहित महागठबंधन के नेता, विधायक व मंत्री उपस्थित थे। झारखंड में 50 बरस से अधिक आयु वाले लोगों का शीघ्र होगा टीकाकरण। झारखंड में 50 बरस से अधिक आयु वाले लोगों का शीघ्र टीकाकरण शुरू होगा। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने इसके संकेत दिए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने शनिवार को सभी राज्यों के अभियान निदेशकों के साथ हुई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में इसकी जानकारी देते हुए इसके लिए तैयार रहने के सुझाव राज्य के पदाधिकारियों को दिए।
जन आक्रोश रैली में पहुँचे बीस हजार लोग। जन आक्रोश महारैली में शामिल होने के लिए कई लोग पारंपरिक वाद्य यंत्रों के साथ पहुँचे थे। बता दें वे केंद्र के खिलाफ नारेबाजी करते हुए आदिवासी एकता जिंदाबाद समेत अन्य नारे लगा रहे थे। जन आक्रोश महारैली में करीब पंद्रह से बीस हजार से भी ज्यादा लोग पहुँचे थे। बता दें कई महिलाएँ आदिवासी पारंपरिक वेशभूषा में भी आई थी, जबकि पुरुष पारंपरिक हथियार लिए शामिल हुए। बिहारियों का करते हैं सम्मान रामेश्वर उरांव। झारखंड सरकार के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि मैं बिहारियों का सम्मान करता हूं क्योंकि मेरा जन्म और पढ़ाई अविभाजित बिहार में ही हुआ है। जब हमारे घर में कोई मेहमान आता है तो परंपरा है कि दोना यानी खाना देने की, परंतु मेहमानों को किसी भी हालात में कोना जमीन जगह नहीं दी जा सकती। ये बातें उन्होंने रविवार को रांची के लोवाडीह स्थित हाईटेंशन मैदान में आयोजित जनाक्रोश महारैली में कही। शिक्षक नियुक्ति में राजस्थान, छत्तीसगढ़ व मध्य प्रदेश का मॉडल होगा लागू। झारखंड में प्राथमिक से लेकर हाई स्कूल तक शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया में बदलाव होगा। बता दें राज्य सरकार इसकी तैयारी कर रही है। सरकार राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के मॉडल को अपना सकती है। इसमें प्राथमिक से लेकर हाई स्कूल के शिक्षकों को बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ के वेतनमान के साथ चौबीस सौ और अट्ठाईस सौ का ग्रेड पे मिलेगा। बता दें पहली से पाँचवीं तक के प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति में बावन सौ से लेकर बीस हज़ार दो सौ का वेतनमान और चौबीस सौ का ग्रेड पे दिया जाएगा। इस आधार पर इन्हें हर महीने पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये मिलेंगे। राज्य के इक्कीस जिलों में खुलेंगे कमर्शियल कोर्ट। राज्य में वाणिज्य विवादों के त्वरित निष्पादन के लिए अब हर जिले में कमर्शियल कोर्ट बैठेगी। बता दें राज्य में फिलहाल रांची, Jamshedpur और धनबाद में ही कमर्शियल कोर्ट है। शेष इक्कीस जिलों में कमर्शियल कोर्ट खोलने की मंजूरी राज्य सरकार ने दे दी है। अब हाई कोर्ट इन कोर्ट में जजों को पदस्थापित करेगा और अदालतों में सुनवाई शुरू हो जाएगी। सरना कोड। भारत सरकार के जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा को रविवार को सरना धर्म कोड को लेकर पत्र भेजा गया। बता दें यह पत्र राजी पड़हा सरना प्रार्थना सभा भारत के राष्ट्रीय अध्यक्ष नीरज मुंडा और राष्ट्रीय महासचिव डॉक्टर प्रवीण उरांव ने संयुक्त रूप से भेजा है। भेजे गए पत्र में कहा है कि पूरे भारत के आदिवासियों को 2021 के जनगणना में सरना कोड को सूचीबद्ध किया जाए। नियोजन नीति रद्द करने के खिलाफ प्रदर्शन। नियोजन नीति रद्द करने के विरोध में रविवार को भाजपा नेताओं ने प्रदर्शन किया। बता दें युवा नेता प्रशांत राज शाहदेव के नेतृत्व में कार्यकर्ताओं ने जिला स्कूल से अल्बर्ट एक्का चौक तक मार्च निकाला और प्रदर्शन किया। संविदा कर्मियों का धरना जारी। चौदहवें वित्तकर्मी संघ का धरना रविवार को भी जारी रहा। बता दें धरना पर बैठे कर्मियों का कहना है कि यदि मंगलवार तक उनकी मांगों पर सकारात्मक निर्णय नहीं लिया गया तो आमरण अनशन शुरू किया जाएगा और आंदोलन को और उग्र किया जाएगा। इसकी सारी जवाबदेही सरकार की होगी। संघ ने कृषि मंत्री बादल और ग्रामीण विकास मंत्री पर भरोसा जताया और जल्द निर्णय लेने की मांग की है।
चक्रधरपुर में पुलिस नक्सली मुठभेड़। झारखंड के पश्चिमी सिंहभूम जिले के चक्रधरपुर में रविवार सुबह पुलिस और माओवादियों के बीच मुठभेड़ हुई। बता दें, इस मुठभेड़ में कोबरा बटालियन के एक जवान को गोली लगी है। घायल जवान को हेलीकॉप्टर से रांची लाया गया। मेडिका अस्पताल में घायल जवान का इलाज जारी है। जानकारी के मुताबिक चक्रधरपुर के टोकलो जंगल में मुठभेड़ हुई है। मुठभेड़ के दौरान पुलिस को भारी पड़ता देख नक्सली जंगल के अंदर भाग गए। पारा शिक्षकों के आंदोलन का शिक्षा मित्र संघ ने किया समर्थन। झारखंड शिक्षा मित्र संघ की प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक धनबाद गोल्फ ग्राउंड में की गई। बता दें, बैठक में निर्णय लिया गया कि 8 फरवरी को प्रशिक्षित पारा शिक्षक संघ द्वारा आयोजित परियोजना घेराव का शिक्षा मित्र संघ नैतिक समर्थन करेगा। रविवार को हुई बैठक की अध्यक्षता झारखंड शिक्षा मित्र संघ की केंद्रीय प्रतिनिधि दुर्गा प्रसाद महतो ने की।
की।
धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.